नमस्कार, वेलकम, बहुत स्वागत है आपका। आज के अंक में हम एक लेकर आए हैं एक महिला सब्सक्राइबर की हथेली। इनके कई प्रश्न हैं। जब हम इस हथेली को गौर से देखते हैं तो पूरा हथेली आपको एक मांसल और गद्देदार हथेली दिख रहा है। तो जब आपकी हथेली मांसल और गद्देदार होती है, उसके माउंट शुभ अवस्था में होते हैं, तो कहीं ना कहीं जीवन में सुख को, रहन सहन, अच्छे रहन सहन को, अच्छे सुख को ये दिखलाता है माउंट शुभ अवस्था में। साथ में देख रहे हैं इनकी भाग्य रेखा की बात करें तो ये चंद्र से निकलती हुई प्रतीत होती है, कुछ इस प्रकार से ये चल रही है और यहाँ से इस प्रकार से थोड़ी सी पतली होते हुए ये बिल्कुल शनि पर पहुंची है। तो जब भी किसी के भी हथेली में, ये हमारी होती है चंद्र का क्षेत्र, चंद्र के क्षेत्र से भाग्य निकलता हो तो इनके जीवन में जो भाग्योदय होता है, अर्थात जो सबसे अच्छा स्वर्णिम काल होता है, ये भाग्योदय जनरली इनके विवाह के बाद होता है, या ये विवाह के पहले भी हो सकता है, परंतु ये क्या होगा, विपरीत लिंग के सहयोग से होगा। ये कोई भी हो सकते हैं, आपके फैमिली मेंबर हो सकते हैं या फिर फैमिली के बाहर के भी हो सकते हैं। आप पुरुष हैं तो किसी महिला सदस्य के सहयोग से, या महिला है तो पुरुष सदस्य के सहयोग से एक अच्छा खासा लाभ होता हुआ दिखता है। और साथ में एक चीज़ें दिखती है, जब चंद्र से उठता है तो इसका अर्थ होता है कि आपको दूर का धन आएगा। दूर का धन अर्थात कहने का अर्थ होता है कि आपके मूल स्थान या आपके निवास स्थान से काफ़ी दूर का धन आपके पास आने वाला है। एक इंडिकेशन ये होता है। इसे लोग जनरली विवाह के बाद उन्नति इसलिए मानते हैं कि विवाह के बाद स्त्री पुरुष मतलब दोनों का साथ में भाग्य वर्क होता है। महिला है तो किसी पुरुष साथी के कारण इनका भाग्योदय हो जाता है, पुरुष है तो महिला साथी के कारण इनका अच्छा खासा भाग्योदय ऐसी स्थिति में देखने को मिलता है। हालांकि इनकी भाग्य की जब हम बात करें तो एक क्रॉस हालांकि इनके यहाँ पर भी दिख रहा है, ये देख लीजिए इस प्रकार से। हालांकि ये बहुत स्पष्ट नहीं दिख पा रहा है, मैं थोड़ा सा इसे जूम करने का प्रयास करता हूँ। ये देख लीजिए, ये क्रॉस बना हुआ है। अब चंद्र पर यदि क्रॉस बनता हो तो ये देखिए चंद्र, चंद्र को हम दूर का मानते हैं, चंद्र को विदेश योग यात्रा, विदेश योग से भी मानते हैं। तो विदेश योग और ये चंद्र पर क्रॉस, ये होना कहीं ना कहीं ये दो तीन चीज़ों में आपके लिए जो है शुभ नहीं होता। विशेषकर आप जिस प्रयोजन से घर से दूर जाते हैं उस कार्य के सिद्धि में ये काफ़ी विलंब कराता है या फिर वो कार्य सिद्ध नहीं होता। चाहे जिस भी कारण से आप घर से दूर गए हो या विदेश गए हो, कहीं ना कहीं आपके कार्य में अड़चन का ये कारक बनता है और कहीं ना कहीं कार्य में विलंब उत्पन्न कर देता है। इस प्रकार का क्रॉस ये पहला होता है। साथ में चंद्र पर क्रॉस होना कहीं कहीं इनकी जो महत्वाकांक्षा थी या जो इच्छा थी, जो चीज़ें ये प्राप्त करने के लिए घर से दूर या किसी प्रयोजन के लिए गए थे, उस इच्छा की प्राप्ति या उस प्रयोजन या उस कार्य सिद्धि में ये विलंब करता है या फिर अड़चने लगाता है या फिर वो कार्य सिद्धि हो नहीं पाती है, कुछ ऐसी स्थिति ये उत्पन्न करता है इस प्रकार का क्रॉस। ये यहाँ पर निगेटिव चिन्ह के रूप में देखा जाता है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं इनके हथेली में तो मस्तिष्क रेखा बहुत ही अच्छी, साफ सुथरी, क्लियर और स्पष्ट रूप से, अर्थात मानसिक रूप से कहीं ना कहीं ऐसे जातक मजबूत होते हैं, अच्छी ऊर्जावान, अच्छी सोच वाले, पॉजिटिव सोच सोचने वाले। ये मानसिक शक्ति अच्छी मानसिक, चूँकि हम कोई भी कार्य करते हैं तो अपने मानसिक शक्ति से करते हैं, वो यहाँ बहुत ही अच्छी अवस्था में दिख रही है। भाग्य रेखा की बात करें तो ये चंद्र से निकली तो है, थोड़ी सी यहाँ पर ब्रेकआउट है, उसके बाद ये निकली है बिल्कुल क्लियर, फिर छोटा सा यहाँ लग रहा है कि छोटा सा ब्रेकआउट है, फिर से यहाँ से ये आगे बढ़ी है ब्रेकआउट के बाद। जब ये इस प्रकार से आपकी vivha Rekha ब्रेक लेती है तो कहीं ना कहीं जीवन में इस काल में ये धन संबंधी समस्या उत्पन्न कर सकता है। ये जो काल निकल कर आ रहा है ये अप्रोक्सीमेट सैंतालीस अड़तालीस वर्ष से पचपन वर्ष के बीच का समय हो सकता है जीवन में, जो थोड़ा सा धन के मामले में आपको सतर्क रहना चाहिए। अब पुनः उसके बाद ये अच्छे अवस्था में चंद्र पे चला गया, अर्थात छप्पनवें वर्ष या पचपनवें वर्ष से पुनः भाग्य आपको अच्छा खासा सपोर्ट करने वाला है और लाइफ में धन संपत्ति से भी परिपूर्णता रहेगी। परंतु यहाँ एक बात ध्यान में रखनी चाहिए कि जीवन में जो सबसे अच्छा समय आएगा, जो धन और संपत्ति और परिपूर्णता, वो आफ्टर मैरिज आने की संभावना यहाँ बहुत ही अधिक दिख रही है। आइए अब हम देखते हैं इनकी गुरु पर्वत बहुत ही बृहद और विशाल दिख रही है। ये गुरु पर्वत देखिए इनका इतना बड़ा क्षेत्र में फैला हुआ है। गुरु को हम समाज में एक गुरु के रूप में देखते हैं, अर्थात गुरु पर्वत जब आपका विशाल हो, अर्थात ऐसे जातक जो है महत्वाकांक्षी बहुत अधिक होते हैं। इनके अंदर की जो इच्छाएं होती वो अनंत होती है, महत्वाकांक्षा काफ़ी बढ़ी हुई होती है। साथ में ऐसे जातक के अंदर एक लीडरशिप की क्वालिटी भी होती है, एक गुण होता है लोगों को राह दिखलाना, लोगों को मार्गदर्शक करना, अर्थात लोगों को सही राह दिखलाना। ये ऐसे जातक यदि चाहे तो एक अच्छे शिक्षक हो सकते हैं, एक अच्छे गुरु साबित हो सकते हैं, एक अच्छे किसी भी क्षेत्र में, चाहे अध्यात्म से भी इसे हम जोड़ सकते हैं, आध्यात्मिक क्षेत्र में एक अच्छे गुरु के रूप में ऐसे जातक कार्य कर सकते हैं। वहीं हम देख रहे हैं कि गुरु पर्वत में एक छोटा सा काला तिल भी दिख रहा है। तो ये काला तिल गुरु पर्वत, चूंकि गुरु को हम और शुक्र को, ये दोनों को लेकर एक चीज़ हम विवाह संबंधित चीज़ों को भी दिखलाते हैं। यदि गुरु पर्वत आपका शुभ है तो वैवाहिक जीवन शुभ होने की अत्यधिक संभावना है, ये यहाँ दिख रही है। परंतु जब गुरु पर तिल है तो ये एक धब्बा हो जाता है, अर्थात कहीं ना कहीं ये वैवाहिक संबंध पर या फिर विवाह होने में विलंब का एक कारण बन सकता है ये तिल। एक चीज़ ये है, ये निगेटिव पॉइंट है, ये तिल कहीं ना कहीं विवाह होने में अड़चने भी उत्पन्न करता है या फिर विवाह के बाद भी ये अड़चन उत्पन्न कर सकता है। इनका एक प्रश्न था विवाह से संबंध में। इनकी हथेली में जो हम देख पा रहे हैं कि एक सौ सबसे अच्छी लंबी vivha Rekha है वो काफ़ी विलंब से है। वो इतनी विलंब से है, यदि कैलकुलेशन किया जाए तो वो आफ्टर फोर्टी आ रही है, अर्थात हथेली में जो रेखा दिख रही है विवाह की वो 40 वर्ष के बाद दिख रही है। हालांकि 40 वर्ष इनका निकल चुका है। और दूसरी जो विवाह की रेखा है वो उनकी है सही अवस्था में, परंतु वो रेखा छोटी है। ये जो छोटी रेखा है ये बिल्कुल सही समय पर विवाह होने की रेखा थी। ऐसा भी होता है कई बार कि विवाह लगते लगते टूट जाना या किसी कारण से विवाह छूट जाना कारण हो सकता है, या फिर ये कारण हो सकता है कहीं गहरा प्रेम संबंध हो, वो प्रेम संबंध टूट गया, कहीं विवाह करने की इच्छा थी वो छूट गई। ये छोटी रेखाएं इंगित करती है। कभी-कभी ये छोटी रेखाएं विवाह भी करा देती है, ये विवाह भी कराती है छोटी रेखाएं, परंतु इनके हथेली में शायद ऐसा नहीं हो पाया है, तो कोई बात नहीं। इनकी दूसरी vivha Rekha आफ्टर फोर्टी है, वो समय चल रहा है और इनकी विवाह होने की पूर्ण संभावना है। हाँ, विवाह से संबंध में इनको कुछ उपाय कर लेना चाहिए। जैसे साधारणतः ये अपने यहाँ जो उपाय करते हैं लोग, एक चुटकी हल्दी, एक चुटकी, चाहे आप पुरुष हो या महिला हो, ध्यान दें कि एक चुटकी हल्दी लेकर आपको प्रत्येक गुरुवार जल में डालकर आपको उससे स्नान करना है। गुरुवार को संभव हो तो आप गुरु बृहस्पति की पूजा करें और पीले वस्त्र धारण करें, पीले भोजन धारण करें। दूसरा उपाय करना है कि यदि संभव हो तो 16 सोमवार का व्रत आप लगातार करें। भगवान भोलेनाथ की अच्छी खासी कृपा बनती है। अब विवाह के अति शीघ्र योग भी बनते हैं। माता दुर्गा की आप पूजा कर सकते हैं, उससे भी विवाह के अति शीघ्र योग बनते हैं। साथ में पीले वस्त्र धारण कर सकते हैं, या संभव हो तो आप एक हल्दी की गांठ, जो गांठ वाली हल्दी होती है, एक हल्दी की छोटी सी गांठ पीले कपड़े में लपेटकर आप बाजू में या गले में धारण कर सकते हैं, वो भी आपके विवाह में अति शीघ्रता लाएंगे। ये साधारण साधारण उपाय है जिन्हें आप कर सकते हैं, ये अच्छे खासे फायदेमंद और लाभदायक होते हैं। आइए नेक्स्ट बात करते हैं इनकी सूर्य रेखा की। तो सूर्य रेखा हथेली में है, थोड़ी पतली है, मगर ये इतनी लंबी है, अर्थात जीवन में जो चीज़ें प्राप्त होगी कहीं ना कहीं यह विलंब से प्राप्त होती हुई दिखती है। जब सूर्य रेखा छोटी हो अर्थात आपके हृदय रेखा के ऊपर हो तो एक चीज़ ये बताती है कि आपको जीवन में प्रारंभिक संघर्ष के बाद ही जीवन में अच्छी उन्नति प्रगति जो प्राप्त होनी है वो होगी। या कभी-कभी जो आपको प्राप्ति होती है जिसके आप योग्य थे परंतु उतनी प्राप्ति नहीं हो पाती, ये चीज़ें इस प्रकार से भी दिखती है।
कि जिस चीज़ के आप योग्य थी या जो चीज़ें आपको लाइफ में प्राप्त हो जानी चाहिए थी, कहीं ना कहीं उसमें विलंब होता है और चीज़ें विलंब से प्राप्त होती है। इनकी सूर्य रेखा पर दिख रही है स्पष्ट रूप से। हृदय रेखा अच्छी है, ये बिल्कुल शनि पर जा रही है। शनि पर हृदय रेखा के जाना कहीं ना कहीं एक चीज़ें दिखलाती है कि प्रेम के अंदर में जो मन के में जो भावना होती है वो प्रेम में निस्वार्थ प्रेम जो कहते हैं, जब ये गुरु पे पहुंच जाती थी ये प्रेम जो है निस्वार्थ भाव का हो जाता है। तो कहीं ना कहीं इस प्रेम में थोड़ी सी इनके अंदर में स्वार्थ की भावना उत्पन्न हो सकती है, या फिर ये रेखा यदि इनकी इतनी लंबी है तो प्रेम में अस्थिरता को दिखलाता है यदि ये यहाँ चली जाती है, अर्थात इन दोनों उंगलियों के बीच में थोड़ा सा ये रेखा यहाँ पर स्पष्ट नहीं हो रहा है। ऐसी स्थिति प्रेम में बिल्कुल अस्थिरता को दिखलाती है, ये एक शुभ चिन्ह माना जाता है। हथेली में कई पतली पतली रेखाएं इनकी ये रेखाओं को काट रही है। देखें ये जितनी पतली पतली रेखाएं हैं कहीं ना कहीं ये समस्याओं को दिखलाती है, मतलब लगातार समस्या। ये समस्या किस प्रकार की हो सकती है? ये जो पतली पतली रेखाएं हैं विशेषकर अपनों के द्वारा उत्पन्न की गई समस्याएं होती है, जो आपके आगे बढ़ने में अड़चने खड़ा करते हैं या रोड़ा उत्पन्न करते हैं। इस प्रकार की चीज़ें ये अपने आप के रिलेटिव हो सकते हैं, आपके नज़दीकी मित्र हो सकते हैं, आपके घर के लोग हो सकते हैं, जिनके कारण आपके भाग्य में या आपको आगे बढ़ने में काफ़ी समस्या और संघर्ष करना पड़ सकता है, या फिर ये आपके दुश्मन भी हो सकते हैं कभी-कभी। हालांकि ये सारी राहु रेखाएं जो है, जो पतली पतली रेखाएं, ये रेखाएं अप्रोक्सीमेट इनकी बयालीस तैंतालीस वर्ष के बाद तक है, उसके बाद इनके लाइफ में किसी प्रकार का कोई ट्रबल नहीं दिख रहा था। अर्थात जीवन में एक अच्छा समय अब इनके लिए लाइफ में आने वाला है। ये छोटे-मोटे उपाय करें, इनकी विवाह भी अति शीघ्र हो जाएगी और बाकी सब कुछ अच्छा ही रहेगा। हथेली में सब कुछ अच्छा है। मिलते हैं अगले अंक में, पुनः बात करेंगे हम। धन्यवाद।